नमस्कार आप देख रहे हैं उनिवर्सल लीज दिल्ली भलस्वा डेरी थाना इलागी के रसंत विहार में एवक ने लगाई फासी दुकान के अंदर खुद को फासी के बंदे से लड़ गाया पिजले कई सालों से सम्ता विहार में रोड पर करता था टेलर का काम कुछ दिनों से चल लाता परिशान पत्नी और बच्चे गए वेत गाउं भलस्वा थाना पुल्स और क्राइम टीम मोगे पर पहुची राज़दाही दिल्ली के मुखनपुर के में मार्केट में उस वक्त आफरा दपरी मच गई जब मार्केट में ही दुकान के अंदर एक सेक्स के फासी के फंदे का मामला सामने आया समत्य वियार में मार्केट के टेलर की दुकान चला रहा था राज़ेस पिछले कई सालों से यही पर अपनी दुकान चला था सुभई से दुकान नहीं कुली तो जब कुछ ग्राहक अपने कपड़े लेने के लिए पहुचे तो पडूसियों ने श्टर को हलका खुला देख उठाया तो सभी के पहरोतले जमीन किसा गई 32 साल का राजेश एक चुनरी से दुकान के अंदर ही लड़का हुआ था आनन फान में पुलिस को मामले की सुल्सना दी गई पुलिस मौके पर पोची और राजेश को नीशे उदारा पता चला कि राजेश की मौत काफी देर पहले हो चुगी थी राजेश का पूरा परिवार तेन दिन पहले ही बिहार में अपने घर गया हुआ सुत्रों की माने तो राजेश पिछले कुछ दिनों से परिवारिक टेंशन में चल रहा था और साथ ही जानकारों से कुछ रुपए भी बियाज पर लिये हुए थे लेकिन अभी तक एव वक्ता नहीं हो पाए कि राजेश ने इतना बड़ा खतम क्यों उठाया जिस तरीके से समाज में खुदगुसी के मामली लगातार बढ़ते रहे हैं उसको देखकर यह कहना गलत नहीं हो कि अब लोगों के मन में शेन सीलता खतम होती जा रही है यहीं बज़े है कि बेक्ति मामूली तनाव भी नहीं खेल बाता और अपने जिवन को खतम करने का सबसे गलत फ्रेसला ले लेता है फिलाल पुलिस ने राजेश की सौग को पोस्ट मार्टब लिए भेज कर मामली की जाच सुरू कर दी